मैं मीना गुपतास इस एपिशोर में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं हमारे चैनल आज प्रगिती के पत पर अगशर है इश्क श्रे आप सभी साइं भक्तों को चाहता है आपका श्योग इसी तरह मिला तो हम आगे ही आगे बढ़ते रहेंगे और आपको साइ चरित की अध्या तीन प्रारम कर रहे हैं इसमें ग्रंत लेखन हेतु बाबा की श्योक्रिती भाक्तों को प्रेणा और बाबा का चरित्र जोतिस्तम सरूब और मात्र प्रेम का पूरा-पूरा वर्णन किया गया है ग्रंत लेखन हेतु बाबा की श्योक्रिती इसके बारे मे में बतलाया जा चुका है कि बाबा ने सचरित लिखने की अनमती देते हुए कहा कि सचरित लिखने के लिए मेरी पूर्ण अनमती है तुम अपना चित एकाग्र कर मेरे बचनों में श्रद्धा रप्ते हुए निर्भाय होकर करतब विपालन करते रहो यदि मेरी लीलाएं लिखी गई हैं तो अज्ञान का नाश होगा तथा ध्यानवा भक्ति पूर्वक्ष्रवन करने से देवुद्धी नष्ट होकर भक्ति और प्रेम की तीवर लहर प्रवाहित होगी और जो इन लीलाओं की अधिक गहराई में जाएगा उशे ग्यान रूपी अमूल रतनी की प्राप्ति होगी इन बचनों को सुनकर हैमाटपंत को बड़ी प्रिशन्यता होई और वे निर्विक हो गए उन्हें पक्का विश्वास हो गया कि अब कार्य अवश ही शफल होगा बाबा ने शामा की ओर देख कर कहा जो भी प्रेम पूर्वक मेरा नाम स्वरन करेगा मैं उसकी समस्त एक्षाएं पून कर दूँगा उसकी भक्ती में उत्रोत्तर ब्रद्धी होगी और जो मेरे चरित्र और कार्यों का स्रध्धा भाव से गुणगान करेगा उसकी में हर प्रकार से शदेव शाहिता करूँगा जो भक्त गण हिदय और प्राणों से मुझे चाहते हैं उन्हें मेरी कथाएं सुनकर सभावतर प्रशन्यता होगी विश्वास रखो कि जो कोई मेरी लीलाओं का गुणगान करेगा उसे परमानंद और चिर्शन्तोष की प्राप्ती होगी यह मेरा वैसिष्ट है कि जो कोई अनन्न भावशे मेरी शरण आता है और जो श्रद्धा पूरवक मेरा पूजन निरंतर इश्मरण और मेरा ही ध्यान किया करता है उसको मैं मुक्ती प्राण कर देता हूँ जो नित मेरा नाम इश्मरण और पूजन कर मेरी कथाओं और लिलाओं का प्रेम भाव से मनन करते हैं ऐसे भक्तों में शारिरिक वाशनाएं और अज्यान रूपी जो प्रवत्तियां कैसे ठैर सकती हैं मैं उन्हें मृत्यों के मुक से भी बचा लेता हूँ मेरी कथाओं सुनने मात्र से ही मुक्ति हो जाएगी अतह मेरी कथाओं को श्रद्धा भाव से सुनो और मनन करो शुक और शंतोष प्राप्ति का सहज मार्ग यही है इससे शुरताओं के मन को शांती प्राप्त होगी और जब ध्यान गहरा और विश्वास द्रड हो जाएगा तब अखंड चैतन से अभिन्यता प्राप्त हो जाएगी तेवल साई साई के उचान मात्र से ही उनके शमस्त पाप नष्ट हो जाएगे अब हम आपको बतलाते हैं भगतों को प्रेणा बाबा ने किस प्रकार अपने भगतों को प्रेणा दी बाबा अपने किसी भगत को मंदिर और मठ बनوाने किसी को नदी के तट पर घाट बनवाने और किसी को तीठाटन करने और किसी को भगवान का कीर्टन करने की प्रेणा देते हैं परंत उन्होंने मुझे तो साही चरिद लिखने की प्रेणा दी किसी भी विद्या का पूर्ण ग्यान ना होने के कारण मैं इस कार के लिए शर्वता आयोगी था अतर मुझे इस कटिन कार का दुस्साहास क्यों करना चाहिए स्री साही महरायत की यथार्त जीवनी का वणन करने में कौन सक्षम है उनकी क्रपा से ही कारी पूर्ण होना शंब्र है इसलिए जब मैंने लेखन प्रारम किया तो बाबा ने मेरा एहम नष्ट कर दिया और उन्होंने स्वैम ही अपना चरित्र रचा अतार इस चरित्र काशे स्री साइनात को ही जाता है मुझे नहीं जन्म से ही प्रामन होते हुए भी मैंदिवी चक्षुवीन होने के कारण साइन सचे लिखने में सर्था आयोग था परन्तु हरी क्रपा से क्या शंबो नहीं है मूख भी बाचाल हो जाता है और पंगू भी परवत पर चर जाता है से चर्ण सर कारपून करने की युक्ती वही जाने अब हम आपको दिखला रहे हैं और सुना रहे हैं बतला रहे हैं कि बाबा का चरित और जोती स्थम सरू समुद्र में अनीक जोती स्थम इसलिए बनाये जाते हैं ताकि नाविक लोग चट्टानों और दुरगटनाओं से बचें और जहाज को कोई भी नुक्षान ना हो, कोई विशती ना हो इस संसार सागर में स्री साई बबा का चरित ठीक इसी प्रकार का है वह अमरत से भी अधिक मीठा और संसारी मार्ग को सरल बनाने वाला है जब कानों के दौरा हिदय में प्रवेश करता है तब देव उद्धी नश्ट हो जाती है और हिदय में एकत्तित करने से शारी कुशंकाएं समापत हो जाती है एहंकार नश्ट हो जाता है तथा बौधिक आवरन लुप्त होकर ग्यान प्रगट हो जाता है बाबा के विशुद्ध येश को निश्टा पूर्वक सर्वन करने से भगतों के सारे पाप नश्ट हो जाते हैं अताहिए मोक्ष प्राप्ति का बहुत ही स्चरल साधन है सत्यूग में शम तथा दम, तेता में त्याग और द्वापर में पूजन और कल्यूग में भगत की तन ही मोक्ष का साधन है ये अंतिम साधन चारों बढ़नों के लोगों के लिए शाधिभी है अनिशाधन योग, त्याग, ध्यान, धारना आदी आच्रन करने में कठिन है परन्तु चरित तथा हरी कीर्टन का स्रवान तो अती शुलव है अर्थात अती शेरल है केवल उन पर ध्यान देने की ही आवशकता है कठास रवान और पीरतन से इंद्रियों की विश्यों के प्रती सवाविक विश्याशक्ती नश्ट हो जाती है और भक्त वासना रहित होकर आत्म शाप्षात कार की और अग्रशर हो जाता है इसी फल को प्रान करने हेतू उन्होंने सच्चरित की रचना करवाई भक्त गन अब सरलता पूर्वक इस चरित्र का अलोकन करें और साथ ही उनके मनुहर शरूप का गुरू और भगवत भक्ती के अधिकारी बनें तथा निसकाम और आत्म शाप्षात कार करें साई चरित के सफलता पूर्वक शंपून होने को शाई महिमा ही समझें हमें तो केवल एक निमित मात्र ही बनाया गया है अब हम साई चरित के अध्यतीन का मात्र प्रेम बतलाते हैं सभी जानते हैं सभी लोग जानते हैं कि गाय अपने बचले से बहुत प्रेम करती है उसके इस्तनों में हमेशा दूट बरा रहता है और जब भूका बचला जब भूका बचला इस्तन की और दौड कर आता है तो दूट की धारा श्वतहरी प्रभावित होने लगती है उशी प्रकार माता भी अपने बच्चे की होशकता का पहले से ही ध्यान रगती है और ठीक समय पर इस्तन पान कराती है जब भच्चे का सिंगार ठीक धंग से करती है परंतु भच्चे को इसका कोई ग्यान नहीं होता कि मेरी मा में रशिंगार कर रही है भच्चे की सुन्दर सिंगार को देखकर माता बड़ी ही प्रशन होती है मा का प्यार विचित अशाधन और निश्वार्थ है जिसकी कोई उपमा नहीं है ठीक उसी प्रकार सद्गुरू का भी प्रेम अपने शिश्य पर होता है ऐसे ही प्रेम बाबा का मुझ पर था उदारन 1916 में 1916 में मैं नौकरी से रिटायर हो गया जो पैंसन मुझे मिलती थी वह मेरे परिवार के निर्वाय के लिए पर्याप्त नहीं थी उसी वर्ष की गुरू पुन्वा के दिन में अन्य भाक्तों के साथ सिर्डी गया वहां अन्य चिचडी करने स्वयम ही मेरे लिए बाबा से इस प्रकार प्रतना की इनके उपर क्रपा करो जो पैंसन इन्हें मिलती है वह निर्वायोग नहीं है कुटुम बढ़ रहा है क्रपया और कोई नोकरी दिला दीजिए ताकि इनकी चिंता दूर हो और ये शुक्षिर है बाबा ने उत्तर दिया इन्हें नोकरी मिल जाएगी परंतु अब इन्हें मेरी सेवा में आनन लेना चाहिए इनकी इक्षाएं सदेव पूर होंगी इन्हें अपना ध्यान मेरी उला करशित कर अधार्मिक तदर दुष्ट जनों की संगती से दूर रहना चाहिए इन्हें सबके प्रति दया वाविनम्ता का विहार और अंता करांचे मेरी उपाशना करनी चाहिए यदि ये इस तरकार आचन कर सके तो सदा सुखी रहेंगे अध्यायतीन आज पूर्ण हुआ आप हमारे चैनल को सेश्क्राइब करें लाइक करें और शेयर करें जैसे राम जैसे राम झाल झाल